Hello friends, welcome back our YouTube channel ICONic Nursing Academy. Last video में अपन डिस्कस किया था कि जो अपन रेगुलेशन कैसे होता है टेम्परेचर का और साथ में उसकी फैक्टर अफेक्ट कौन से कर रहे थे। तो अपन बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर टाइप ऑफ Thermometer और जो साइट्स हैं कौन कौन सी साइट से अपन टेम्परेचर चेक कर सकते हैं। तो अगर वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक शेयर कर दें और सब्सक्राइब करें ज़्यादा से ज़्यादा और कमेंट करें, वीडियो को पूरा देखना ना भूलें और साथ में एक कॉपी पेन ले लें क्योंकि आज ये वीडियो है ये एक इंपॉर्टेंट है, हमेशा हर क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, आपकी कम्पिटिटिव एग्जाम में भी आते हैं और आपके जो यूनिवर्सिटी एग्जाम होती है वहाँ पे भी आपके जो एक्सटर्नल आते हैं वो आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है Type of Thermometer. तो अपन Type of Thermometer की बात करते हैं कि कौन-कौन से ऐसे Thermometer हो सकते हैं जिससे अपन टेम्परेचर को नाप सकते हैं, उसके टेम्परेचर को नाप सकते हैं। तो पहले इससे पढ़ाने से पहले मैं दो चीज़ें एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं हर एग्जाम के अंदर वो मैं बता देता हूँ। जो नॉर्मल टेम्परेचर की रेंज होती है, normal temperature body temperature, normal body temperature वो कितना होता है, किस रेंज में होता है, तो उसकी रेंज होती है, उसकी रेंज होती है आपकी 94 से लेके 94 डिग्री फ़ारेनहाइट से लेके आपकी 106 डिग्री फ़ारेनहाइट। अब बात करते हैं यहाँ पे अगर अबव one six zero, one six, one zero six से अबव अगर टेम्परेचर जाता है, 106 डिग्री फ़ारेनहाइट से अगर अबव टेम्परेचर जाता है तो इंक्रीज रिस्क रहती है किसकी, इंक्रीज रिस्क रहेगी आपकी नेक्रोसिस की। इस कंडीशन में ए, पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो ये नॉर्मल रेंज रहती है बॉडी टेम्परेचर की। और इसके बाद में अगर मैं नॉर्मल रेंज बताऊं, नॉर्मल रेंज ऑफ Thermometer तो उसकी रहती है, अगर सेल्सियस में मैं बोलूँ तो सेल्सियस में रहती है आपकी 35 डिग्री सेल्सियस टू 43.3 डिग्री सेल्सियस। और अगर मैं फ़ारेनहाइट में बोलूँ तो वो रहती है आपकी 95 डिग्री फ़ारेनहाइट टू आपकी 110 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछते हैं और आपका जो कॉम्पिटिटिव एक्सटर्नल आता है यूनिवर्सिटी के अंदर वो भी पूछ सकता है। तो ये आप राइट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट अपन बात करते हैं Types of Thermometer. तो Type of Thermometer के अंदर क्या होता है, फर्स्ट आपका Thermometer आता है glass thermometer.
तो glass thermometer जो आते हैं, जो glass thermometer आते हैं वो दो टाइप के आते हैं, एक तो ओरल का भी आता है, दूसरा आता है आपका रेक्टल का भी आता है। फर्स्ट अपन बात करते हैं ओरल वाला, Oral thermometer, Oral thermometer. तो Oral thermometer होता है, उसके अंदर दो पार्ट्स होते हैं। उसके अंदर कितने पार्ट्स होते हैं? दो पार्ट्स होते हैं। एक होता है आपका बल्ब और सेकंड होता है आपका स्टेम। तो स्टेम तो क्या करता है आपका मर्क्यूरी को एक्सपांड करके रखता है, एक्सपांशन मतलब जिसके अंदर रहती है वो रहती है आपकी मर्क्यूरी भरी हुई रहती है। और अगर बल्ब्स की अगर मैं बात करूँ तो उसके अंदर जो Oral thermometer रहता है उसके अंदर जो बल्ब्स होता है वो शेप कौन सी रहती है उसकी, अगर मैं शेप की बात करूँ तो वो रहती है सिलेंड्रिकल शेप, सिलेंड्रिकल शेप का रहता है। अगर मैं उसके बल्ब उसका जो राउंड शेप का रहता है, राउंड शेप का रहता है और सिलेंड्रिकल शेप का रहता है, राउंड रहता है, जो बल्ब रहेगा वो रहेगा round shape, sorry cylindrical shape रहेगा। और अगर इसके साथ में अगर मैं बोलूँ इसका जो कलर होता है, इसका जो कलर होता है वो कौन सा कलर का हो सकता है, या तो इसके अंदर कलर रहेगा वो सिल्वर कलर का रहेगा, सिल्वर कलर हो सकता है, या मैं कह सकता हूँ इसको ग्रे कलर का रहेगा, ग्रे कलर का रहेगा, ठीक है। और इसका जो शेप होती है वो शेप कैसी होती है, राउंड शेप के अंदर होती है। इसका जो बल्ब होता है वो कैसा रहता है, लॉन्ग शेप रहता है, लॉन्ग रहता है, लॉन्ग बल्ब रहता है इसके अंदर। तो मैंने बताया Oral thermometer होता है वो आपका क्या रहता है, बल्ब इसका लॉन्ग शेप का रहता है और इसका राउंड शेप का सिलेंड्रिकल शेप रहती है। और इसका जो कलर रहता है जो इसके अंदर मर्क्यूरी भरी रहती है वो कौन से सिल्वर कलर में रह सकती है या ग्रे कलर में रह सकती है। स्टेम क्या करता है आपका मर्क्यूरी एक्सपांशन का काम करता है। नेक्स्ट अपना आता है इसके अंदर आपका कि इसको सर अपन इसकी केयर कैसे करें, जो केयर ऑफ Thermometer वो कैसे होती है। तो केयर ऑफ Thermometer की अगर मैं बात करूँ, केयर ऑफ Thermometer, तो केयर ऑफ Thermometer में क्या आता है आपका, इसको डिसइंफेक्टेंट करने के लिए फर्स्ट आता है डिसइंफेक्टेंट, कि डिसइंफेक्टेंट कैसे करें। तो डिसइंफेक्टेंट कर सकते हैं अपन तीन चीज़ों से करते हैं। फर्स्ट आता है आपका सेवलॉन, सेवलॉन आता है, दूसरा आता है डिटोल, तीसरा आता है लाइजोल। अगर सेवलॉन का इनका रेशियो अगर अपन देखें, इनका रेशियो अगर देखें तो सेवलॉन का रेशियो होता है वन रेशियो ट्वेंटी, इसका होता है वन रेशियो फोर्टी और इसका रहता है वन रेशियो फोर्टी। और अगर मैं बात करूँ टाइम ड्यूरेशन कितना रहता है तो इसके अंदर रहता है आपका फाइव मिनट तक डिसइनफेक्टेंट करेंगे, इसमें भी फाइव मिनट तक डिसइनफेक्टेंट करेंगे और इसमें तीन मिनट तक डिसइनफेक्टेंट करेंगे। तो ये रहता है आपका डिसइनफेक्टेंट कैसे कर सकते हैं, किसकी बता रहा हूँ मैं, केयर ऑफ Thermometer की, कि इस प्रकार से अपन इसको डिसइनफेक्टेंट कर सकते हैं। सेवलॉन यूज़ ले सकते हैं, डिटोल यूज़ ले सकते हैं, लाइजोल यूज़ ले सकते हैं। इसके बाद में अगर मैं बोलूँ कि अपन इसको यूज़ कैसे ले, यूज़ कैसे लेते हैं, इसकी क्लीनिंग कैसे करें, तो नेक्स्ट आता है आपका क्लीनिंग। क्लीनिंग कैसे करें, तो इसके अंदर दो कंडीशन आती है, एक तो आपका यूज़ लेने से पहले और एक आता है यूज़ लेने के बाद। तो बिफोर तो करेंगे अपन बल्ब टू स्टेम, और आफ्टर कैसे करेंगे, स्टेम टू बल्ब। ये अपने को इसकी केयर करनी होती है, क्लीनिंग करनी होती है, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आएगा Oral Thermometer के बारे में। Oral Thermometer का मैंने बता दिया है। अब क्लीनिंग कैसे करेंगे, उसको डिसइंफेक्टेंट कैसे करेंगे, इसमें क्या पार्ट होते हैं, बल्ब होता है और स्टेम होता है। बल्ब में क्या होता है, स्टेम कैसा होता है। और अगर नेक्स्ट आता है आपका Rectal Thermometer, नेक्स्ट कौन सा आता है आपका Rectal Thermometer. सेकंड आता है आपका Rectal Thermometer. इसमें भी वही दो पार्ट होते हैं, एक होता है आपका बल्ब, सेकंड होता है आपका स्टेम। स्टेम में वही मर्क्यूरी का एक्सपांशन होगा, जबकि बल्ब के अंदर इंपॉर्टेंट चीजें आती है। जो इसका बल्ब होता है वो कौन सी शेप का रहता है, जो बल्ब होता है वो कैसा रहता है, शॉर्ट रहता है, शॉर्ट बल्ब रहता है। और नेक्स्ट इसका अगर मैं शेप देखूँ तो वो कौन सी शेप का रहता है, राउंड शेप का रहता है, राउंड शेप। और इसके अंदर कलर की अगर मैं बात करूँ तो या तो कलर ब्लू कलर की मर्क्यूरी में रहेगा, या फिर रहेगा आपका कौन सी ब्लू कलर की, या फिर आपके रेड कलर की रह सकती है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। रेक्टल जो Thermometer होता है वो भी आपका glass thermometer ही होता है, उसके अंदर भी दो पार्ट वैसा ही आता है, एक सेम टाइप का आता है, लेकिन जो बल्ब आता है ये आपका बल्ब हो गया, ये आपका स्टेम हो गया। अगर बल्ब को अगर देखो तो बल्ब इसका कैसा आता है, राउंड, इसका Rectal Thermometer का वो राउंड शेप का आता है, और जो वो कैसा आएगा, शॉर्ट आएगा, छोटा आएगा। और उसका कलर जो इसके अंदर जो मरकरी भरी रहती है बीच में, उसका कलर कैसा आएगा वो मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट अपना आता है कौन सा, Digital Thermometer. नेक्स्ट कौन सा आता है आपका, Digital Thermometer. Second Digital thermometer. तो Digital Thermometer को अपन दूसरा नाम कह सकते हैं आल्सो नोन एज, इसको कहते हैं इलेक्ट्रिकल Thermometer, ठीक है, इलेक्ट्रिकल Thermometer भी कह सकते हैं। इसके अंदर जो आपका जो ड्यूरेशन होती है कि आपका आ, कितनी देर में आपकी रीडिंग प्रोवाइड करवा देगा, तो वो रहती है एक मिनट। एक मिनट में आपको रीडिंग दे देता है। और इससे भी बेस्ट आंसर है आफ्टर बीपिंग, मतलब इसको यूज लेने के बाद में कैसी आवाज़ आती है, बीप की आवाज़ आती है। तो वो आपका जब बीप करेगा उसी कंडीशन में आपका क्या रहता है, ये आपका टेम्परेचर बता देता है। नेक्स्ट आता है इसके अंदर अगर इसको डिसइंफेक्टेंट करें तो इसके अंदर आपको डिसइंफेक्टेंट करने के लिए आपको सेवेंटी परसेंट एल्कोहल यूज में लेते हैं, सेवेंटी परसेंट एल्कोहल यूज में लेते हैं, वो आपको डिसइंफेक्टेंट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में जो आपका टेम्परेचर Thermometer आता है वो कौन सा आता है, Disposable Thermometer. कौन सा आता है आपका, Disposable Thermometer. नेक्स्ट आता है आपका थर्ड Disposable Thermometer. जो Disposable Thermometer है ये दिल्ली एम्स में कई बार पूछा गया है, तो आप इसकी इमेज भी देख लें नेट से। तो साथ में अगर Disposable Thermometer वो सिंगल यूज सिंगल पेपर आता है, ये सिंगल यूज आता है, सिंगल यूज आता है मतलब एक बार इससे टेम्परेचर चेक किया, कहीं भी स्किन के सरफेस पे टच किया, इसके अंदर एक ऐसा एक क्रिएशन आता है, एक ऐसी शेप के अंदर आता है, तो वहाँ पे आपका कैसा रहता है, ये ऐसा कुछ शेप रहता है इसका, एक ऐसा शेप रहता है जिसके अंदर आपका सेल्सियस और आपका फ़ारेनहाइट दोनों के आपके पॉइंट दिए हुए रहते हैं, और वो क्रिस्टलाइन एक्रोमियम क्रिस्टलाइन के वो रहते हैं। जैसे अपन स्किन के टच करेंगे तो वो कलर कोड आ जाएगा, और कलर कोड जहाँ पे आता है वही आपका क्या रहता है, Disposable Thermometer, वही आपका टेम्परेचर बताता है। तो इसको एक बार यूज लेने के बाद में अपन इसको डिस्कार्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो वो Thermometer आता है कौन सा आपका, Lotion thermometer. Lotion thermometer, जो Lotion thermometer होता है ये यूज लिया जाता है किसके लिए, आपके सॉल्यूशन एंड वाटर, वाटर और सॉल्यूशन के अंदर यूज लिया जाता है। जो भी अपने को जो टेम्परेचर चेक करना होता है किसका, सॉल्यूशन का या किसी वाटर का, अपने को टेम्परेचर चेक करना होता है, उसके लिए अपना Lotion Thermometer यूज लिया जाता है। अब इसके जो रीडिंग होती है वो अगर सेल्सियस में देखो तो आपकी जीरो डिग्री सेल्सियस टू आपकी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस रहती है, और अगर फ़ारेनहाइट में बात करूँ तो thirty two degree Fahrenheit to two one two degree Fahrenheit. यह आपका कैसा रहता है, फ्रीजिंग पॉइंट रहता है, ये आपका फ्रीजिंग पॉइंट रहता है और ये आपका कैसा पॉइंट रहता है, ये आपका बॉइलिंग पॉइंट रहता है। मतलब इस कंडीशन में ऐसा है कि जो सॉल्यूशन है उसका टेम्परेचर अपन चेक कर सकते हैं कि किस टाइप पे अपने को फ्रीज का हो सकता है, किस टाइम पे टेम्परेचर लो है और कौन सा आपका बॉइलिंग के लिए यूज लिया जा सकता है। तो Lotion thermometer अपन ने डिस्कस किया है। नेक्स्ट अपना आता है कौन सा, नेक्स्ट अगर मैं बोलूँ तो वो आता है आपका forehead chemical thermometer, forehead chemical thermometer, forehead chemical thermometer. तो ये जो केमिकल फोरहेड थर्मोमी केमिकल जो Thermometer होता है वो यूज लिया जाता है किसके अंदर, जो इन्फेंट्स होते हैं और जो चाइल्ड्स होते हैं उनके अंदर यूज इन इन्फेंट, इन्फेंट्स हो गया और आपका कौन सा हो गया, चाइल्ड हो गया, उसके अंदर यूज लिया जाता है। आपके ये रीडिंग कब तक प्रोवाइड करवा देगा, ये रीडिंग प्रोवाइड करवाएगा पंद्रह से बीस सेकंड के अंदर, पंद्रह से बीस सेकंड के अंदर ये रीडिंग प्रोवाइड करवा देता है। और इसके बाद में अगर मैं देखूँ तो इसके अंदर क्या है, जिसके अंदर ये किस में यूज़ लिया जाता है, चाइल्ड और इन्फेंट के अंदर यूज़ लिया जाता है, क्योंकि अपन उसके अंदर एक्जिला से जो टेम्परेचर नहीं ले सकते, उससे अपन माउथ से अपन टेम्परेचर नहीं ले सकते, रेक्टल से टेम्परेचर नहीं ले सकते, तो इसके अंदर अपने को क्या कर सकते हैं, इसके अंदर इसका टेम्परेचर ले सकते हैं। ये भी एक जो मैंने Disposable thermometer बताया था उसके अकॉर्डिंग ही एक ऐसा ही क्रिएशन होता है। वैसे एक स्ट्रिप आती है जो अपन कहाँ पे लगाते हैं, जो फोरहेड पे लगाते हैं। अपने वीप किया, स्वीप अपने जो वेप किया और उसके बाद में इसको क्या कर देंगे, अडेयर कर देंगे। और इसके अंदर कंडीशन आती है जहां ग्रीन कलर आएगा, ग्रीन कलर, तो वो कंडीशन क्या होगी, ग्रीन कलर के अंदर कंडीशन होगी आपकी टेम्परेचर रहेगा, temperature of baby, temperature of baby रहेगा। अगर कलर आज इसके साथ ग्रीन तो आएगा ही आएगा, और अगर इसके साथ कौन सा आता है, अगर रेड कलर आता है तो रेड कलर के अंदर क्या रहता है आपका, रेड कलर के अंदर क्या रहता है, एक हाफ डिग्री कम रहता है, हाफ डिग्री डिक्रीज रहता है या हाफ डिग्री लो रहता है। और अगर कलर आ रहा है आपका किसके साथ में, ब्लू, ब्लू कलर आ रहा है तो उस कंडीशन में रहेगा हाफ डिग्री अबव रहेगा, हाफ डिग्री अबव रहेगा। तो ये आपको समझ में आया होगा। साथ में आप इसका नेट पे आप डायग्राम देख सकते हैं कि ये इन्फेंट में लिया जाता है बच्चे में, जिसमें अपन टेम्परेचर चेक नहीं कर सकते किससे, एक्जिला ओरल रेक्टल से, तो उस कंडीशन में अपन इससे चेक कर सकते हैं। फोरहेड पे इसको लगा देते हैं, इसमें केमिकल वो रहता है कौन सा आपका एक्रोमियम क्रिस्टल रहता है। और ये कौन सी, अगर इसका प्रिंसिपल पूछे तो एलईडी प्रिंसिपल पे काम करता है, एलईडी प्रिंसिपल पे काम करता है, जो आपका कलर कोड बता देता है। अगर ग्रीन कलर का रहता है वही बॉडी का टेम्परेचर रहता है, अगर रेड कलर का रहता है तो हाफ डिग्री कम रहेगा टेम्परेचर, और अगर ब्लू कलर रहता है तो हाफ डिग्री अबव रहेगा। ठीक है, अगर एग्जाम्पल से अगर मैं समझाऊं इसको, अगर एग्जाम्पल से समझाऊं तो अगर आपका टेम्परेचर ग्रीन कलर का आ रहा है कितना, ग्रीन कलर का आ रहा है आपका 98 डिग्री 6 डिग्री फ़ारेनहाइट आ रहा है। और साथ में अगर आपका ये रेड कलर वाला भी शो हो रहा है तो इसके अंदर हाफ डिग्री टेम्परेचर वो आपका और बढ़ जाएगा, इसके अंदर आपका हाफ डिग्री टेम्परेचर इसका और बढ़ जाएगा। तो इसके बाद में अपन नेक्स्ट डिस्कस करते हैं आपका कौन सा Thermometer, Tympanic thermometer. कौन सा thermometer? Tympanic thermometer. Tympanic thermometer. Tympanic thermometer use लिया जाता है, use to check core temperature. और लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कोर टेम्परेचर क्या होता है, वो आता है यहाँ पे। कोर टेम्परेचर होता है आपका जो डीप टिश्यू का जो टेम्परेचर होता है, डीप टिश्यू टेम्परेचर, ये आपका कहता रहता है डीप टिश्यू टेम्परेचर रहता है। जो डीप टिश्यू का जो टेम्परेचर होता है वो प्रोवाइड करवाता है कोर टेम्परेचर। यूज कहाँ से लेते हैं इसके अंदर आपका, इसका आपका यूज ले सकते हैं टिम्पेनिक मेम्ब्रेन से, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन, या मैं बोल सकता हूँ इसको ईयर से, ठीक है, ईयर से भी कह सकते हैं। और इसको अपन दूसरा नाम इसका आजकल खूब चल रहा है, कोरोना काल के अंदर बहुत सारा चल रहा है। इसके अंदर जो टेम्परेचर वो आता है, इसको अपन इंफ्रारेड Thermometer भी कह सकते हैं, इसको इंफ्रारेड Thermometer भी कह सकते हैं, also known as infrared thermometer भी कह सकते हैं, या अगर इसको दूसरा मैं बोलूँ Thermometer गन भी कह सकते हैं, Thermometer गन भी कह सकते हैं, ठीक है। और ये आपका क्विक रीडिंग प्रोवाइड करवाता है within two to one to two second में। क्यों प्रोवाइड करवाता है? रीजन इसका ये है क्योंकि जो आपके ऑडिटरी कैनाल होती है, जो ऑडिटरी कैनाल होती है नियर किसके रहती है, near brain stem, brain stem के पास में रहती है। तो ये मैंने बताया टिम्पेनिक टेम्परेचर, इसका कोर टेम्परेचर भी कहते हैं। कोर टेम्परेचर इससे चेक किया जाता है, ईयर से चेक किया जाता है, तो और आपका या फोरहेड से भी अपन इसको चेक कर सकते हैं। दूसरा इसका जो डीप टिश्यू का टेम्परेचर होता है, आपका कोर टेम्परेचर प्रोवाइड करवाता है, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन से ईयर से लेते हैं। और इंफ्रारेड आपका जो Thermometer होता है, या इसको इंफ्रारेड गन भी कह सकते हैं, जो आजकल खूब चल रही है। आप कहीं भी जा रहे हो तो आपका टेम्परेचर उसी से चेक कर रहे हैं, उसी से आपका टेम्परेचर चेक करते हैं। और साथ में अगर इसको मैं बोल सकता हूँ क्या, विद इन इसका जो रीडिंग प्रोवाइड करवाता है वो कितना में करवाता है आपका, एक से दो सेकंड में आपका रीडिंग प्रोवाइड करवा देता है। एक से दो सेकंड में आपके रीडिंग को प्रोवाइड करवा देता है। क्यों प्रोवाइड करवा देता है? क्योंकि जो ऑडिटरी कैनाल होती है वो नियर रहती है किसके, ब्रेन स्टेम के, ब्रेन स्टेम के नियर में रहती है।
तो ये थे अपने टाइप ऑफ Thermometer. जो टाइप ऑफ Thermometer मैंने बताया, कौन कौन से बताया आपका glass thermometer, जिसमें आपका रेक्टल glass thermometer हो गया, ओरल glass thermometer हो गया, Digital thermometer हो गया, इसके अलावा आपका इसके अलावा आपका Lotion thermometer हो गया, Disposable thermometer हो गया, Forehead chemical thermometer हो गया, और आपका इंफ्रारेड ग्रीन Thermometer हो गया, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन से जो Thermometer लेते हैं वो हो गया। तो ये आपने कौन से थे type of thermometer, type of क्या थे Thermometer थे। अब नेक्स्ट बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है यहाँ से, वो है आपका site of site check for thermometer, site check for temperature, कि टेम्परेचर कौन कौन सी ऐसी साइट है, कौन कौन सी ऐसी जगह है जहां से अपन टेम्परेचर को चेक कर सकते हैं। तो फर्स्ट आती है साइट आपकी, फर्स्ट आता है इंपॉर्टेंट है आपका ओरल, ओरल, ठीक है। ओरल जो अपन Thermometer चेक करते हैं, ओरल से लेते हैं, तो वो आपका क्या रहता है, इसका जो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर रहता है, नॉर्मल रहता है कितना, नॉर्मल रहता है आपका 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट, ये आपका नॉर्मल बताता है, ठीक है। साइट अगर मैं बोलूँ तो साइट इसके आती है आपकी सबलिंगुअल, या अगर मैं कह सकता हूँ इसको सबलिंगुअल या फिर under the tongue, under the tongue. अगर अपन इसके अंदर अपन glass thermometer से ले रहे हैं, glass thermometer अपन यूज में ले रहे हैं ओरल टेम्परेचर चेक करने के लिए, तो अपने का जो आ, अपना जो टाइम होगा रीडिंग प्रोवाइड करवाएगा वो कितनी मिनट में करवाएगा, वो करवाएगा आपसे एक से तीन मिनट के अंदर प्रोवाइड करवाएगा। और अगर इलेक्ट्रिकल ले रहे हैं, Thermometer ले रहे हैं इलेक्ट्रिकल, तो मैंने बताया था बेस्ट मेथड तो होता है आपका बीपिंग, मतलब ये बीप करेगा, बीप के आवाज़ मारेगा, बीप की साउंड आएगी, तो वो आपका फर्स्ट आपका इंपॉर्टेंट रहता है। अगर यह आपको एग्जाम एग्जाम में क्वेश्चन आंसर में नहीं मिलता है तो आप इसका कर सकते हैं एक मिनट, यह आपका कितना बता सकता है, एक मिनट में आपका ये टेम्परेचर प्रोवाइड करवा सकता है। तो मैंने साइट बता दी, नॉर्मल रेंज बता दी, glass thermometer. अब बात करते हैं किससे हाई रहता है और किससे कम रहता है। तो ये जो टेम्परेचर रहता है वो हाई रहता है किससे, वन डिग्री फ़ारेनहाइट हाई, किससे आपके एक जिला जो टेम्परेचर लेते हैं, एक जिला से जो टेम्परेचर लेते हैं उससे एक डिग्री हाई रहता है और एक डिग्री लो रहता है, एक डिग्री फ़ारेनहाइट लो रहता है किससे, आपका जो Rectal thermometer होता है, जो रेक्टल रूट होता है उससे क्या रहता है, एक डिग्री कम रहता है, एक डिग्री लो रहता है। ये इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि कहाँ से हाई रहता है और कहाँ से कम रहता है, अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं। तो ये मैं सबका रेंज, नॉर्मल रेंज बताऊंगा, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपने आप भी सेंस ऑफ ह्यूमर लगा सकते हैं। साथ में अगर बात करते हैं तो ये मोस्ट कन्वीनियंट साइड होती है, मोस्ट कन्वीनियंट साइट होती है, मोस्ट कन्वीनियंट साइट होती है। अपन इससे कैसे भी टेम्परेचर चेक कर सकते हैं, मतलब इसके अंदर आपको प्राइवेसी प्रोवाइड नहीं करवानी पेशेंट को, है ना। कुछ contraindication रहते हैं वो अपन डिस्कस करेंगे। अब बात करते हैं मोस्ट कन्वीनियंट साइट रहती है, प्राइवेसी प्रोवाइड नहीं करवानी अपने को बच्चे के लिए, और इसके अंदर अपन यूज़ में ले सकते हैं, किसी भी इजीली यूज़ में ले सकते हैं। साथ में इसके indication मैंने बता दिए कि कन्वीनियंट साइट रहती है, और अगर यहाँ से टेम्परेचर आता है तो वो कैसा आता है, वो आता है आपका यहाँ पे क्या रहती है, रीच ब्लड सप्लाई रहती है, ब्लड सप्लाई रहती है, तो ये आपका टेम्परेचर प्रोवाइड करवाती है। तो ओरल टेम्परेचर के लिए मैंने बताया नॉर्मल इतना होता है, ठीक है, 98.6 degree Fahrenheit, sublingual under the tongue लेते हैं अपन, और ये सब अपन चेक कर सकते हैं। अब बात कर सकते हैं इसके अंदर आपकी कि इसके अंदर जो contraindication रहता है, contraindication कहाँ कहाँ रहता है, और जो contraindication होंगे वहीं अपने को क्या कर सकते हैं, अपने को indication नहीं होंगे। जो contraindication होंगे वो अपने indication नहीं होंगे। contraindication का मतलब होता है कि अपन वहाँ से चेक नहीं कर सकते, और indication का मतलब होता है अपन वहाँ से अपन यूज में ले सकते हैं। तो ये आपके मोस्ट कन्वीनियंट साइट थी, ब्लड सप्लाई ज़्यादा होती है इसलिए एक रीडिंग अच्छी प्रोवाइड करवाता है। इसके लिए प्राइवेसी की no need to privacy, no need to privacy, privacy की ज़रूरत नहीं रहती, प्राइवेसी की ज़रूरत नहीं रहती। और इसके बाद में अगर मैं बोलूँ तो आपका क्या रहता है, इसके contraindication, contraindication आपके क्या रहते हैं, इसके contraindication, contraindication, contraindication क्या क्या हो सकते हैं। तो contraindication आपका क्या रहेगा, या तो ओरल सर्जरी, ओरल सर्जरी हो गई, या फिर below child below six year, या मैं बोल सकता हूं mentally ill patient, mentally ill patient हो गया, अनकॉन्शियस पेशेंट, सीजर्स आ रहे हैं या कन्वल्जन आ रहे हैं, फिट्स आ रहे हैं, ठीक है, या फिर मैं बोल सकता हूं इसके अंदर माउथ ब्रीथर है, डिहाइड्रेटेड है, या कफ हो रहा है पेशेंट को, या आपकी क्या हो सकता है O2 mask लगा हुआ है, ठीक है, उस कंडीशन में आपका contraindication रहता है। ओरल सर्जरी के अंदर अगर ओरल की सर्जरी हुई है तो अगर अपन वहाँ पे अगर टेम्परेचर लेते हैं, अगर वहाँ पे अगर टेम्परेचर Thermometer लगाते हैं तो अगर कहीं से भी अगर कोई भी इंजरी हो गई, कहीं से भी अपने कुछ टच हो गया तो वो इंजर्ड कर सकता है अपनी म्यूकोजा को, ओरल म्यूकोजा को। और चाइल्ड बिलो अगर छः साल से कम बच्चे हैं तो उसके अंदर तो अपने को लेना ही नहीं है, क्योंकि बच्चे चबा भी सकते हैं, बच्चे को थोड़ी पता है कि अपन इससे टेम्परेचर ले रहे हैं या उसको समझा सकते हैं कि टेम्परेचर, वो तो उसके लिए एक न्यू कंडीशन होगी तो वो रोएगा, तो उस कंडीशन में अपने को नहीं लेना होता है। Mentally ill patient, mentally ill patient में तो अपने को लेना ही नहीं है। मेंटली इल पेशेंट में तो अपने को प्रोसीजर करने से पहले अपने को बहुत बार सोचना पड़ता है, उसके बाद में अपन प्रोसीजर कर सकते हैं। अनकॉन्शियस पेशेंट में वैसे नहीं ले सकते, ठीक है। सीजर्स के अंदर हो गया आपका, कन्वर्जन हो रहा है, फीट्स आ रहे हैं, सीजर्स आ रहे हैं। माउथ ब्रीथर, माउथ ब्रीथर आपका कैसे हो सकता है? माउथ ब्रीथर अगर मैं बोलूँ कि अगर पेशेंट की नोज की सर्जरी हुई है, नोज की सर्जरी हुई है, उसको नाक से सांस लेने के लिए डॉक्टर ने मना किया है, तो उसको इंडिकेट करेंगे कि आप ओरल सांस लो। अगर आप उस कंडीशन में उसकी नाक से भी सांस बंद है और उसके अगर माउथ से भी आपने सांस बंद कर दिया, उसका माउथ बंद करवा दिया, क्योंकि जो टेम्परेचर की रीडिंग है वो उसमें एक से तीन मिनट भी लग सकते हैं या एक मिनट भी लग सकती है। अगर उस कंडीशन में मना कर दिया तो आपके जो उसकी जो ब्रीथिंग है वो रुक जाएगी और पेशेंट की डेथ हो सकती है। तो अपने को एक अच्छा नर्सिंग ऑफिसर बनना है, जानलेवा कंपाउंडर नहीं बनना है। तो उस कंडीशन में अपने को ध्यान रखिए कि माउथ ब्रीथर अपने को नहीं लेना है। आपका डिहाइड्रेटेड रहे, क्यों ब्लड सप्लाई वैसे ही कम है, पानी की फ्लूइड की वैसे ही कमी हो रही है, तो वहाँ पे आपके जो ब्लड सप्लाई एक्चुअल नहीं रहेगी, आपके एक्चुअल टेम्परेचर नहीं आएगा। कफिंग हो रही है, वो बार बार खांसेगा तो टेम्परेचर Thermometer कहाँ रहेगा, खांसी कहाँ जाएगी और आपको भी इन्फेक्टेड रह सकता है। और अगर ओटो मास्क लगा हुआ है, वही बात आ जाती है, अगर नोज वाली बात आ जाती है, अगर ओटो मास्क ऑक्सीजन लगी हुई है और उस कंडीशन में अपने को ऑक्सीजन हटा दी तो वो पेशेंट का तो राम नाम सत्य वैसे ही हो जाएगा। तो इस कंडीशन में अपने को ओरल टेम्परेचर contraindicated रहता है। एक चीज़ और आती है, अगर पेशेंट ने, एक क्वेश्चन बहुत बार आता है, इफ पेशेंट, मैंने बताया था लास्ट वीडियो में भी, अगर पेशेंट हॉट ले रहा है या कोल्ड कुछ भी बेवरेजेज ले रहा है, हॉट बेवरेजेज ले रहा है, चाय कॉफी कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ले रहा है, तो उस कंडीशन में अपने को विदहोल्ड करना होता है पंद्रह से तीस second, withhold temperature fifteen to thirty minute. First priority मैंने बताई थी फिफ्टीन मिनट होगी, और सेकंड प्रायोरिटी ये बताई थी मैंने तीस मिनट होगी, ठीक है। तो इस कंडीशन में आपका ये ओरल, ओरल टेम्परेचर होता है। विदहोल्ड कब करना है मैंने बता दिया कि कोल्ड अगर इन्वायरमेंट अफेक्टेड हो रहा है तो उस कंडीशन में अपने को स्मोकिंग कर रहा है, टोबैको ले रहा है, है ना, या च्युइंग कर रहा है कुछ भी, या ईटिंग कर रहा है, खाना खा के आया है, या गुटखा पान मसाला खा रहा है, तो उस कंडीशन में आपका क्या रहेगा, टेम्परेचर विदहोल्ड करना रहेगा, क्योंकि उस कंडीशन में एनर्जी लेवल ज़्यादा रहता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, अपन ये हो गया आपके फर्स्ट साइड Oral thermometer कैसे लिया जाता है, कहाँ इसके contraindication है और कहाँ इसके indication है, ये मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट आपकी बात करते हैं कौन सी, जो नेक्स्ट होता है आपका वो साइट होती है आपकी सेकंड होती है, वो रहती है Axilla Axilla site. Axilla site का जो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर रहता है वो रहता है आपका नॉर्मल रहेगा 97.6 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। साइट अगर मैं बोलूँ तो साइट इसके अंदर बोल सकता हूँ मैं mid mid axilla, mid axilla या मिडिल दी एक्जिला या बिटवीन दी एक्जिला, ठीक है साहब। इसके बाद में अगर मैं बोलूँ कि ये कहाँ हाई रहता है और ये कहाँ लो रहता है, तो एक ये एक इंपॉर्टेंट है, ये दोनों जगह ही लो रहेगा। एक डिग्री फ़ारेनहाइट लो रहेगा, degree Fahrenheit low oral temperature से, और एक दो डिग्री फ़ारेनहाइट रहेगा आपका, दो डिग्री फ़ारेनहाइट लो रहेगा किससे, रेक्टल टेम्परेचर से। ये जो भी मैं बता रहा हूँ वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, और आपके जो एक्सटर्नल आते हैं यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए वो ऐसी चीज़ें बहुत पूछते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बोल सकता हूँ मैं इस टॉपिक को, तो वो यहाँ से आता है वाइटल साइन का, ठीक है। इसके बाद में अगर मैं बोलूँ, इसके बाद में अगर मैं बोलूँ तो ये क्या रहता है, most common most common method होता है किसका, टेम्परेचर चेक करने का, टेम्परेचर चेकिंग, ठीक है। मोस्ट कॉमन मेथड रहता है टेम्परेचर चेक करने का। इसके बाद में ये मैंने बता दिया, इंपॉर्टेंट है सारे के सारे पॉइंट। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि साहब ये कहाँ इंडिकेटेड रहता है, तो indication देख लीजिए। तो indication होते हैं आपके कौन से, indication वो है जहाँ पे आपका जो ओरल वाले जो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड थे, जो ओरल वाला contraindication वाला पार्ट था, वो सारे कौन से रहते हैं, कौन से रहते हैं, इसके indication रहते हैं। तो इसके यहाँ पे आंसर आएगा where oral temperature is contraindicated. जो सारे आ जाएंगे वो contraindication ओरल आपके चाइल्ड के अंदर भी इसके मोस्ट कॉमन रहता है, चाइल्ड में भी मोस्ट कॉमन रहता है। जो बच्चे थे बिलो सिक्स ईयर उनमें इससे टेम्परेचर ले सकते हैं। जो सीजर्स वाला पेशेंट था, अनकॉन्शियस पेशेंट था, और जो आपका बर्न का सीजर, सॉरी बर्न का नहीं, आपका सीजर्स वाला एपिलेप्सिक पेशेंट था, अनकॉन्शियस पेशेंट था, मेंटली इल पेशेंट था, जिसका माउथ ब्रीथर था, आपका नोज ऑक्सीजन लगा हुआ था, तो डिहाइड्रेटेड पेशेंट था, उस कंडीशन में अपन एक जिला से टेम्परेचर ले सकते हैं। मेन थिंग आती है इसकी contraindication कि साहब ये contraindication कहाँ है, तो contraindication इंपॉर्टेंट है इसके बहुत ज़्यादा। एक तो आता है enlargement, enlarged lymph node, enlarge lymph node हो गया, बर्न वाला पेशेंट हो गया, आपका फ्रैक्चर का पेशेंट हो गया, ठीक है, फ्रैक्चर पेशेंट हो गया, ये आपके क्या रहते हैं, इंपॉर्टेंट contraindication रहते हैं, ठीक है। इसको तो आप इंपॉर्टेंट लगा ही लीजिए क्योंकि ये तो बहुत बार आपका क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। एनलार्जमेंट, लिम्फ नोड एनलार्जमेंट है तो इस indication क्वेश्चन ऐसे आएगा वहाँ पे कि एक नर्स है उसको टेम्परेचर असेस करना है, पेशेंट का ओरली टेम्परेचर नहीं ले सकती, बच्चा है, और उसके अगर उस कंडीशन में आपका उसके लिम्फ नोड भी एनलार्जमेंट हो रहे हैं तो उस कंडीशन में क्या, क्या इंडिकेट करेगी, कैसे आप टेम्परेचर लेगी नर्स, तो उस कंडीशन में टेम्परेचर आपका या तो रेक्टल प्रीफर करो या फिर आपका Disposable Thermometer से आपका टेम्परेचर लो, उस कंडीशन में अपने को एक्जिला से या ओरल से नहीं लेना है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ और आती है कि अगर, अगर वहाँ से आपका axilla during temperature checking, during temperature checking अगर एक्जिला वेट है, वीट है, वेट एक्जिला, तो क्या करना है अपने को, wipe the axilla and after check temperature, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा आने वाला और बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है कि क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि, कि ऐसे वाइप है, वेट है, स्वेटिंग आ रही है, एक्सेसिव स्वेटिंग है, तो उस कंडीशन में नर्स क्या करेगी, तो उस कंडीशन में नर्स क्या करेगी, उसको वाइप करेगी। और वाइप कौन से टावल से करनी है, या तो टावल से करेगी, जो टावल कैसा रहेगा, वेट टावल, या आप गोज पीस ले सकते हैं, एन एस गोज पीस, ठीक है, उस कंडीशन में ये ले सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट था, Axilla Site कैसे ली जाती है। अब आती है नेक्स्ट आपकी आती है रेक्टल। नेक्स्ट क्या आती है आपकी Rectal Site, कि रेक्टल से आपका Thermometer है जो उससे आपका टेम्परेचर कैसे चेक किया जाए, ठीक है, रेक्टल से कैसे लिया जाए। तो यहाँ पहले अपन देख लेते हैं जो नॉर्मल क्या है, नॉर्मल टेम्परेचर कितना होता है। तो नॉर्मल होता है 99.6 डिग्री फ़ारेनहाइट, ये तो इसका नॉर्मल रहता है, ठीक है। अब बात करते हैं ये क्या रहता है, most reliable factor, most reliable method होता है, ठीक है। इसके बाद में मोस्ट रिलायबल मेथड है। इसके बाद में अगर नेक्स्ट में बात करूँ तो नेक्स्ट आपका होता है क्या, नेक्स्ट होता है आपका यहाँ पे लेस एनवायरमेंटल इंटरफेयर, इन्वायरमेंटल इंटरफेयर, क्यों इन्वायरमेंट के इंटरफेयर में नहीं आते, क्योंकि जो अपन लेते हैं वो इंसर्ट करके लेंगे, रेक्टम में इंसर्ट करके लेंगे। वो बताऊंगा कितना इंसर्ट करना है, कितनी आपकी जेल लगानी है, कौन सी पोजीशन, वो अपन डिस्कस कर रहे हैं। तो ये इंटर इन्वायरमेंट के इंटरफेयर में नहीं आता है, क्योंकि इन्वायरमेंट का भी टेम्परेचर कहीं ना कहीं अफेक्ट कर रहा था, जो मैंने फैक्टर अफेक्टिंग में मैंने बताया था, ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ तो ये जो टेम्परेचर रहता है ये आपका क्या रहता है, ये आपका रहता है ये आपका अबव रहता है दोनों कंडीशन में, ओरल वाली में भी ज़्यादा रहेगा और आपकी एक्जिला वाले में भी ज़्यादा रहेगा। तो लो वन डिग्री फ़ारेनहाइट हाई कहाँ पे रहेगा, ओरल से, और एक डिग्री फ़ारेनहाइट सॉरी दो डिग्री फ़ारेनहाइट लो रहेगा किससे, आपका एक्जिला से, रूट, ठीक है। बताया कि एक डिग्री फ़ारेनहाइट तो आपका हाई रहेगा किससे, ओरल से, और दो डिग्री जो लो रहेगा वो किससे रहेगा, एक्जिला से, ठीक है। ये आपका Rectal thermometer हुआ। अब बात करते हैं कि ये आपका मोस्ट रिलायबल मेथड होता है कि इस पर आप रिलायबल कर सकते हो, आप इसमें वो कर सकते हो, विश्वास करते हो, विश्वसनीय है, और इसके हिंदी में बोलो विश्वसनीय है। और नेक्स्ट आता है इसका कौन सा, क्यों है विश्वसनीय, क्योंकि यहाँ पे जो ब्लड सप्लाई रहती है, एक्सेसिव ब्लड सप्लाई रहती है, रिचली ब्लड सप्लाई, बहुत ज़्यादा आपकी क्या रहती है इसमें, ब्लड सप्लाई रहती है। अब बात करते हैं contraindication कहाँ पे है, contraindication, तो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड कहाँ कहाँ हो सकता है ये, तो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रहेगा जहाँ पेशेंट आपका हेमरॉइड हो, पेशेंट हो, ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया या ब्लड कैंसर बोल सकते हैं इसको, ब्लड कैंसर वाले पेशेंट में नहीं ले सकते, या कोई भी ब्लीडिंग डिसऑर्डर हो रहा हो, ब्लीडिंग डिसऑर्डर में नहीं ले सकते। पेशेंट अगर हेमरॉइड का बता दिया, ल्यूकेमिया मैंने बोल दिया, या कार्डियक पेशेंट हो, कार्डियक पेशेंट में क्या होगा, जो आपकी वेगस नर्व होती है वो स्टिमुलेट हो जाती है, वेगस नर्व जो टेंथ क्रेनियल नर्व होती है वो क्या हो जाती है, स्टिमुलेट हो जाती है।
और वेगस नर्व स्टिमुलेट हो जाती है और इससे क्या रिस्क होती है, इंक्रीज रिस्क ब्रेडीकार्डिया, ब्रेडीकार्डिया की रिस्क ज़्यादा रह सकती है। अगर मैं ये इसका अगर मैं बताऊं तो वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, टॉपिक से हटके हो जाएगा। तो इतना समझ लीजिए कि आपका अगर का, कार्डियक पेशेंट में आप चेक करते हैं तो वेगस नर्व स्टिमुलेट होगी और जिस कारण क्या हो सकता है आपका ब्रेडीकार्डिया कोज कर सकता है। इसके बाद में अगर मैं बोलूँ तो इसके अलावा क्या हो सकता है, तो इसके अलावा हो सकता है आपका haemorrhoid, leukaemia, blood cancer, bleeding disorder cardiac patient में नहीं ले सकते। इसके अलावा आपका ए, कोई हेमरॉइड सर्जरी हो रखी हो, हेमरॉइड सर्जरी, हेमरॉइड सर्जरी हो रखी हो, है ना, या कोई पाइल्स का पेशेंट हो, थैलेसीमिया पेशेंट हो, ठीक है। तो ये कुछ contraindication है, ये आपके हो सकते हैं। हेमरॉइड्स के अंदर लेंगे तो अगर हेमरॉइड इंजर्ड हो गए तो वहाँ ब्लीडिंग हो सकती है। ल्यूकेमिया ब्लड के जितने भी ब्लीडिंग डिसऑर्डर होते हैं उनके अंदर तो आपका इन्वेजिव प्रोसीजर बहुत अपन केयर के साथ बहुत ज़्यादा रिस्की होते हैं, तो उस कंडीशन में तो अपन ले ही नहीं सकते। एक अपन जो डायरिया हो गया आपका इंपॉर्टेंट है, डायरिया, डायरिया हो गया या कॉन्स्टिपेशन हो गया, तो इन कंडीशन में अपने को नहीं ले सकते, इन कंडीशन में अपने को नहीं ले सकते। इसमें इंजर्ड हो सकता है पेशेंट को, रिस्क हो सकती है। कार्डियक पेशेंट में तो अपने को फिंगर इवैक्यूएशन भी नहीं कर सकते, जब अपन एनिमा लगा सकते हैं, या कॉन्स्टिपेशन के टाइम पर फिंगर इवैक्यूएशन भी नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि आपकी जो क्या है मेन इंपॉर्टेंट है, वेगस नर्व स्टिमुलेट हो जाती है और आपके रिस्क हो जाती है ब्रेडीकार्डिया की। इसके अलावा हेमरॉइड सर्जरी होगी, पाइल्स होगी, थैलेसीमिया वाला पेशेंट हो गया, बच्चे होते हैं थैलेसीमिया के, उनका हो गया, या डायरिया हो गया, या कॉन्स्टिपेशन हो गया, तो उस कंडीशन में आपका ये अफेक्ट करेगा। अब बात करते हैं कि प्रोसीजर क्या है इसका, चेक करने का जो प्रोसीजर है वो कैसा है। तो प्रोसीजर क्या हो सकता है, प्रोसीजर की अगर मैं बोलूँ तो प्रोसीजर से अपन करने से पहले पोजीशन देखते हैं। पोजीशन क्या हो सकती है, पोजीशन क्या हो सकती है, पोजीशन कौन सी हो सकती है। इसके अंदर पोजीशन होती है, फर्स्ट प्रायोरिटी पे लेंगे अपन सिम्स पोजीशन, फर्स्ट प्रायोरिटी, और दूसरी होती है आपकी सेकंड प्रायोरिटी पे लेफ्ट लेटरल, ये आपकी सेकंड प्रायोरिटी पे रहेगी, ठीक है। अगर मैं बोल सकता हूँ आपकी ये तो पोजीशन तो जितने भी रेक्टल प्रोसीजर होते हैं उनमें सेम सी रहती है, सेम पोजीशन अपन फर्स्ट प्रायोरिटी पे ही लेते हैं और लेफ्ट लेटरल पोजीशन आपकी सेकंड प्रायोरिटी पे रहती है। जैसे एनिमा हो गया, कुछ भी रेक्टल एग्जामिनेशन करना है तो उस कंडीशन कोलोनोस्कोपी होगी, रेक्टोस्कोपी होगी, उस कंडीशन में आपका ये पोजीशन ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि आप इसको जो जाइलोकेन जेली है आपको क्या करेंगे, टू परसेंट जाइलोकेन जेली आपका कितना लगाएंगे, टिप ऑफ दी Thermometer, और कितनी लगाएंगे, टिप ऑफ दी Thermometer लगाएंगे और अप टू टू इंच। ये अपन इसको जाइलोकेन जेली लगाएंगे, जाइलोकेन जेली लगाएंगे तो ये क्या करता है, ये आपका प्रिवेंट फ्रिक्शन, फ्रिक्शन से प्रिवेंट कर सकता है या इंजरी से प्रिवेंट कर सकता है, इंजरी से प्रिवेंट कर सकता है। तो टू परसेंट जाइलोकेन जेली अपन इसके अंदर लगा सकते हैं, ठीक है। और वो कहाँ से लगाएंगे, टिप ऑफ द Thermometer पे लगाएंगे अप टू टू इंच। कितनी ये क्वेश्चन पूछा जाता है, टू इंच कितनी लगाते हैं, क्या करती है ये, प्रिवेंट करती है फ्रिक्शन से, कौन सी जेल लेते हैं, टू परसेंट जाइलोकेन जेली लेते हैं, ठीक है। अब इंस्ट्रक्ट की बात करते हैं तो नर्स क्या इंस्ट्रक्ट करेगी, यहाँ बोल nurse instruct the patient during in insertion, exhale the breath by mouth, ठीक है। नर्स क्या इंस्ट्रक्ट करती है, नर्स इंस्ट्रक्ट करेगी जब आपका इंसर्शन करोगे, जब आप टेम्प रेक्टम के अंदर इंसर्ट कर रहे हो टेम्परेचर को, तो उस कंडीशन में अपने को क्या दे रही है, आपको इंस्ट्रक्ट कर रही है नर्स की exhale the breath by the mouth, आपको जो सांस है जो मुंह से छोड़नी है, कितनी देर के लिए आपसे one to five second, one to five second आपको एक्सेल करनी है, छोड़नी है, मुंह से छोड़नी है। ये क्या करती है, ये आपका रिलैक्स कर देती है किसको, the rectal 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 sphincter. Rectal sphincter को क्या कर देती है, रिलैक्स कर देती है। रेक्टल स्फिंक्टर को क्या करती है, रिलैक्स कर देती है। अब बात आती है कि इंसर्शन कितना करे, इंसर्शन कितना करता है, तो इंसर्शन करना होता है, इंसर्शन कितना करना है तो वह मैं बता देता हूँ। सिम्स पोजीशन देंगे, टू परसेंट जाइलोकेन जेली लगाएंगे up to two inch, instruct करेंगे पेशेंट को एक्सेल बाय द माउथ एक से दो सेकेंड, एक से पाँच सेकेंड के लिए, जो क्या करेगी ये आपका रिलैक्स कर देगी किसको, रेक्टल स्फिंक्टर को। अब इंसर्ट कितना करना होता है, इंसर्शन, तो इसके अंदर आता है एडल्ट, इसके अंदर होता है एडल्ट, एडल्ट के अंदर होता है एक इंच से लेके आपका डेढ़ इंच तक। आता है चाइल्ड, उसमें आता है zero point five inch to one inch, ठीक है। इसके अलावा अगर इन्फेंट की बात करें तो वो होता है इसके अंदर आपका इन्फेंट्स में कितना ले सकते हैं, 0.5 इंच। ये इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में बीएचयू, आपके दिल्ली एम्स और बहुत सारे एग्जाम में पूछ सकते हैं कि इंसर्शन कितना करना होता है। तो एडल्ट में करेंगे एक इंच से लेकर डेढ़ इंच, आपका चाइल्ड के अंदर करेंगे 0.5 इंच से लेकर एक इंच, और इन्फेंट के अंदर मैं बोलूँ तो आपका कितना करेंगे 0.5 इंच। अगर प्रायोरिटी वाइज पूछे तो प्रायोरिटी वाइज फर्स्ट प्रायोरिटी इस पर एडल्ट की तो ये आती है फर्स्ट प्रायोरिटी, इन्फेंट चाइल्ड के अंदर ये आती है, और इन्फेंट के अंदर तो एक ही है, तो यही आपकी प्रायोरिटी रहेगी। तो ये था आपका जो साइट कैसे कैसे चेक कर सकते हैं, टेम्परेचर को कहाँ कहाँ से चेक कर सकते हैं, मैंने तीनों बताया, कैसे चेक करना होता है वो भी मैंने बताया, क्या इसके contraindication है, क्या इसके indication है, क्या इससे रिस्क है, तो ये सब मैंने आपको बताया। तो वीडियो अगर पूरा देखना है, कुछ भी समझ में नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में आप अपना क्वेश्चन पुट कर सकते हो जिससे मैं आपको आंसर दे सकूँ। आप नोट्स यहाँ से भी बना सकते हो या आपको PDF में नोट्स भी मिल जाएंगे। तो टॉपिक को रिवाइज करें, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Thank you so much for kind attention.